लुफेटिक जलोग्टव बनाये गार्लिक बनाट गार्लिक बनागे गार्लिक बनाग सकते शुरोग्पहएं इसके लिए्ध एक टॉर ने बना सकते हैं आयए डालेंगे पैटिकों पने यह सब मने यह सट फारा एक नि데 means हाफ स्पून आप सोडा एंड कार्लिक एक चमच क्रस्ट या चॉप गार्लिक क्वांटिटी और टेस्ट की अकॉर्डिंग पॉल्ट एड करेंगे लिटल बिट आप सुगर अब हुम इसमें टू स्पून आप करेंगे और इसको आप जूर के साथ या फिर पानी के साथ में एक डो बनाएंगे इसको हम पांस से साथ मिनट के लिए ऐसी रखेंगे अब यह बाउन मैंने आप देशीगी भी ले सकते हैं यह मैंने और वाइड लिया है आप इसमें ही चली प्लेक आलेंगे आप बटर भी ले सकते हैं मैट्री टोटर चली प्लेक्स और इगें वो आप इसमें पॉरी अंडर कर सकते हैं मेरे बच्छे नहीं खाते हैं पॉरी अंडर तो मैं नहीं एड करूँगी आप हम अपने ब्रेड को सॉफ्ट बनाने के लिए इसमें यह बटर आप करेंगे और इसको अच्छी तरह से घूंदेंगे सुफ्ट बूल्ट के रेडि कर लिया है मैंने इसको बना मिक्सर लगाएंगे जाए पड़ाएंगे तोड़ी सी चिली पाउडर भी एड कर लिया है थोड़ी सी स्पाइस के लिए थोड़ी स्पाइसी हो जाएगा तो और टेस्टी लगेगा आप इसके अंदर चीज, पनीर या बेजी टेबल भी फिल कर सकते हैं अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरह से हातों की साहिता से ही और इसके एजेज को इस तरह से सील कर देंगे बेकिंग ट्रे पे मैंने इसको रख लिया है अब हम इसमें कट लगाएंगे इक्वल साइज के इस तरह से अब हम अपना मसाले वाला मिक्शर इसके उपर स्प्रेड करेंगे थोड़ा सा चॉप कोरियंडर डाल सकते हैं उपर से क्योंकि उपर से हम निकाल भी सकते हैं इसको इस तरह से अब हम इसको बेक करेंगे प्री इटी डवन में इसको हमने बेक करने के लिए रख दिया है 200 डिग्री पे 5-7 मिनट के लिए हम इसको बेक करेंगे आप इसको कड़ाई में भी बना सकते हैं कड़ाई का ओवन बना के जैसे हमने कुपीज बनाई थी इसी तरह से या आप इसको स्टीम भी कर सकते हैं अब हम इसके उपर मैंने इसको अबन से निकाल लिया है इसके उपर अपना बटर का मिक्सचर लगाएंगे और यह पूरी तरह से पग गया है यह ओयल का मिक्सचर हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि हाड़ न हो जाए उपर से और इसको अब हम थर्टी सेकेंड के लिए फिर से रखेंगे अवन में ताकि इसके उपर हमने जो ओईल लगाया है उससे थोड़ा सा कलर आ जाए और प्रिस्प हो जाए मैंने इसको एक लकड़ी के चकले पर निकाल लिया है अब हम इसको इस तरह से कट करेंगे जो हमने कट लगाए थे उसी में हम कट लगाएंगे और यह हमारा ब्रेट रेड़ी हो जाएगा इसको आप पीसिस में काट कर आप इसको क्रीम चीज या सॉस के साथ में भी सर्व कर सकते हैं यह बिना इस्ट के गार्लिक ब्रेड बनके रेड़ी हो गया है अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्स वर वाचिंग मैं वीडिय है अगला छूआ का कर दा रेड़ी होगे रेबरे ऒया है अगल?